इस पौधे को एक बार अच्छे तरीके से देख लीजिए, पहचान लीजिए, क्योंकि ये पौधा बुढ़ापे तक आपके दांत खराब नहीं होने देगा। दांतों में पीलापन, दांतों में दर्द, दांतों का हिलना, सूजन, खून आना, किसी भी तरह की प्रॉब्लम्स को एक बार में ही ये जड़ से सही कर देता है। प्रकृति में ऐसे हजारों पौधे हैं जो औषधि रूप से हमारे लिए फ़ायदेमंद हैं और उनमें से ही ये बहुपयोगी औषधीय पौधा है। यूँ तो ये हज़ारों रोगों की बीमारियों में काम आता है, लेकिन आज हम दांत के लिए जो प्रॉब्लम्स हैं उसमें इसका प्रयोग आपको बताएंगे। सबसे पहले आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करके शेयर कीजिएगा। और दोस्तों, आपके यहाँ इस पौधे को किस नाम से जाना जाता है कमेंट में एक बार हमें बता दीजिए। और अगर आप इसके और भी उपयोग जानते हैं तो कमेंट में लिख दीजिए, जिससे हमारे दूसरे व्यूअर उससे जो है फ़ायदा उठा सकें। तो नमस्कार, सुप्रभात, मैं हूं रविंद्र, आप बने हुए हैं Ayurvedic Garden पर। तो फ्रेंड्स, हमारे यहाँ इस पौधे को बोला जाता है चिड़चिड़ा या उल्टा लपा। जैसा मैंने शुरू में ही आपको बताया कि ayurveda में ये महाऔषधि के नाम से जाना जाता है और हज़ारों तरह की बीमारियों में इसका प्रयोग होता है। पत्ते, बीज, जड़, तना, इसका संपूर्ण भाग ही जो है औषध के काम आता है। तो एक बार मैं इसे आपको पहचान करना बता दूं। इसकी ये जो है पत्तियां हैं, ये देखिए इस तरीके की पत्तियां होती हैं, कोमल कोमल, और ये बड़ी पत्ती है इसकी। यहाँ पर ये जो है इसका सीड पॉड बन रहा है, ये देखिए, जब भी आप इसे पकड़ेंगे तो ये चुभ जाएगा और कपड़े में चिपक भी जाता है, इस तरीके का। इस तरीके की इसकी जो है ये कोमल पत्ती होती है। तो ये खरपतवार के रूप में ज़्यादातर ग्रो होता है और ऐसी जगह मिल जाएगा जहाँ जुताई नहीं होती है, घास फूस होता है, मेड़ों पे, सड़क किनारे, रोड साइड। और ये इसका जो है बड़ा पौधा है, ये देखिए इस तरीके का। ये ayurveda में औषधि रूप से काम आता है। इसके अलावा तंत्र मंत्र, पूजा पाठ और तमाम तरह के जो वास्तु प्रयोग है उसमें भी इसका जो है बड़े स्तर पे जो है प्रयोग किया जाता है। इसके बीजों का प्रयोग भी बहुत सारी बीमारियों में किया जाता है। लेकिन आज हम बात कर रहे हैं दांतों के लिए। तो जैसा मैंने शुरू में ही आपको बताया कि अगर आप दांतों के किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हैं, मंजन घिस घिस के आपको समय व्यतीत हो गया है, आपको कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है, तो आपको घबराना नहीं है। जंगल में जाना है, खेतों पे जाना है, मेड़ों पे जाना है, जहां आपको ये चिड़चिड़ा या उल्टा लपा का पौधा जो है मिल जाए। और आपको थोड़ा मजबूत पौधा चाहिए होगा इस तरीके के, जिसमें जो है ब्रांच हो। ये देखिए यहाँ पर ये पौधा है, इस तरीके की मोटी ब्रांच वाला पौधा आपको सर्च करना है और इसे उखाड़ लेना है। अगर आप उखाड़ सकें जड़ समेत तो सबसे ज़्यादा बढ़िया है, और जड़ के बिना भी अगर आप तोड़ लें, इस तरीके की मोटी ब्रांचेस अगर आप तोड़ लें तो तब भी आपका जो है काम चल जाएगा। तो इसकी जो जड़ निकलती है वो मैं आपको अभी निकाल के दिखा रहा हूँ किसी पौधे की। ये देखिए, ये मैंने ये पौधा जो है जड़ समेत जो है निकाल लिया है। ये देखिए, ये चिड़चिड़े का ही पौधा है, उल्टा लपा का। और इस इस तरीके की जड़ आपको लेके आनी है, इसे पानी से साफ़ कर लेना है, धो लेना है और ब्रुश बना लेना है चबा चबा कर, जैसे आप दातून करते हैं वैसे ही। सुबह शाम इसकी दातून कीजिए, विदिन तीन दिन में ही आपको रिजल्ट मिल जाएगा। और लगातार अगर आप दातून करते रहेंगे, जैसे आप पेस्ट करते हैं ठीक वैसे ही, बिल्कुल फ्री की ये दातून है। और फिर देखिए आपके हिलते हुए दांत जम जाएंगे, पायरिया है वो भी सही हो जाएगा, दर्द होता है वो भी सही हो जाएगा। और अपने बुज़ुर्गों से पूछिए कि बुढ़ापे तक उस व्यक्ति के दांत नहीं गिरे जो उल्टा लपा का जो है दातून करता था। तो ये फ्री का हमारा ayurveda है, आप इसे यूज़ कीजिए। और अगर आप में से बहुत सारे लोग इसे यूज़ करते हैं तो कमेंट करके आप हमें अपने विचारों से अवगत करा सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।